Hello everyone, welcome back to your one channel market analysis. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं निफ्टी फिफ्टी और बैंक निफ्टी में आज हमें क्या कुछ लेवल देखने को मिल सकते हैं, एंड इसके अलावा बात करने वाले हैं दोस्तों कुछ intraday एंड Swing stocks जिनमें बहुत ही अच्छा मोमेंटम हमें दिखाई पड़ सकता है। तो बने रहिएगा इस वीडियो पे एंड तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों निफ्टी फिफ्टी के बारे में। निफ्टी फिफ्टी की अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं दोस्तों कल के दिन भी इसमें जो गिरावट देखने को मिली है और जो इसका अभी जो सपोर्ट मुझे दिखाई दे रहा है वो है ये वाला 22,500। अगर इसको बाउंस बैक करना होगा तो ये यहाँ से बाउंस बैक कर सकता है, अदरवाइज दोस्तों अगर ये भी लेवल ब्रेक कर दिए तो फिर एक अच्छी गिरावट आपको देखने को मिलेगी जो कि इस ट्रेंड लाइन के आसपास आपको आती हुई दिखाई देगी। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों निफ्टी बैंक के बारे में। निफ्टी बैंक में आप देख सकते हैं कल मैंने आपको बोला था कि अगर ये 49,000 के लेवल्स यहाँ पे ब्रेक हो जाते हैं तो आपको सीधा सीधा 48,500 के लेवल्स इजीली दिखाई पड़ेंगे और वो लेवल जो है दोस्तों आ चुके हैं। अब बैंक निफ्टी हो सकता है यहाँ पे एक दो दिन सस्टेन करे और हो सकता है वापस बाउंस बैक मार जाए तो अच्छा होगा। अगर ये लेवल ब्रेक कर दिए तो फिर से आपको यहाँ पे गिरावट देखने को मिलेगी और सीधा सीधा जो गिरावट देखने को मिलेगी दोस्तों इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट आपको यहाँ पे नज़र आ सकता है, तो इस पे भी आपने जो नज़र बना के रखनी है। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों किन किन स्टॉक्स ने एक अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है जो कल हमने स्टडी कराए थे। सबसे पहला स्टॉक है दोस्तों आईजीएल। आप देख सकते हैं इसमें कोई अच्छी मोमेंटम आई नहीं है अभी तक। जब तक ये वाले लेवल ब्रेक नहीं हो जाते दोस्तों तब तक इसमें अच्छी मोमेंटम हमें दिखाई नहीं पड़ सकती, तो इस लेवल का आप जो है ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट हो के दोस्तों आइस मेकर रेफ्रिजरेटर। आप देख सकते हैं दोस्तों 539 के आसपास मैंने आपको कल बोला था, आप जाके उस वीडियो को जरूर देखें, एक बार और देखें कि मैंने इसमें ऐसा क्या बताया था कि यहाँ पे एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है और बहुत ही ज़बरदस्त मोमेंटम हमें दिखाई पड़ा है। 20% का इसने आज जो है अपर सर्किट लगा दिया है। I hope कि आपने इसको गेनफुली एंजॉय किया होगा। और सबसे बड़ी बात दोस्तों ये नहीं है कि आपने इसमें पोजीशन बनाई कि नहीं बनाई, बट सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आपने क्या कुछ सीखा। अगर कुछ सीखा है तो आप मुझे कमेंट करके बताएं कि सर हाँ हमें सीखने को मिल रहा है। ठीक है ना दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कुछ और बेहतरीन स्टॉक जिनमें एक अच्छी खासी मोमेंटम आने को तैयार है। सबसे पहला स्टॉक है दीपक फर्टिलाइजर। दीपक फर्टिलाइजर में आप देख सकते हैं कल के दिन हमें 4 से 5% की मोमेंटम हमें देखने को मिली है, बट आप देख सकते हैं काफ़ी दिन से इसमें क्या हो रहा है, एक गिरावट देखने को मिली, वापस बाउंस बैक करता है, इस ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस लेता है। पहले भी इस ट्रेंड लाइन का इसने रेजिस्टेंस लिया था। ठीक है, अभी ये क्या कर रहा है, एक तरह से डब्ल्यू पैटर्न फॉर्म हो चुका है और यहाँ पे एक ब्रेकआउट भी दे चुका है। अब आगे मान के चलो आप एक हफ्ते के अंदर ये हो सकता है कि धीरे धीरे आते हुए इस ट्रेंड लाइन के आसपास आए और फिर इसको भी ब्रेकआउट करके ये एक ये इसका इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है 633 का। अगर ये इसको भी सस्टेन कर जाता है तो फिर नेक्स्ट टारगेट बहुत ही लंबे हैं और बहुत ही मज़ेदार होंगे।
बट इसका मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल दोस्तों कि आप जाके फटाफट इसको बाई कर ले, बिल्कुल नहीं। आप अपने एंड पे इसको स्टडी करें एंड अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर लें। नेक्स्ट ओके दोस्तों, ओरिएंट इलेक्ट्रिक मैंने आपको पहले भी स्टडी कराया हुआ है। हालांकि इसमें जो ये लेवल है दोस्तों, जब तक ये ब्रेक नहीं होते तब तक एक अच्छी मोमेंटम नहीं आ सकती, और ये वाले लेवल ब्रेक होंगे तो एक ज़बरदस्त मोमेंटम पेंडिंग है, हो सकता है वो आने वाले कुछ दिनों में हमें दिखाई पड़ सकती है। नेक्स्ट ओके दोस्तों, ए एम आई ऑर्गेनिक्स, इसमें भी आप देख सकते हैं ये वाली जो ट्रेंड लाइन है दोस्तों बारह सौ अट्ठासी रुपये की, यहाँ पे आके बार बार क्या कर रहा है, प्रेशर आ रहा है इसमें, कहीं ना कहीं इसमें शेलिंग आ रही है, बट प्राइस काफ़ी पॉजिटिव स्ट्रेंथ में है और यहाँ पे मुझे लग रहा है कि ये आगे चल के कंटिन्यू मोमेंटम दिखा सकता है। तो इस पर भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं, अपने वॉच लिस्ट में इसको ऐड करके रख सकते हैं। नेक्स्ट ओके दोस्तों, कैंपस, आज इसमें 18% की मोमेंटम हमें देखने को मिली है। अब आप मुझे ये बताइए कि क्या मैंने कभी इस स्टॉक्स को स्टडी कराया था? शायद मुझे लग रहा है कि वीडियो में तो शायद मैंने नहीं कराया था, हो सकता है मैंने कराया भी हो, लेकिन मैंने अपने प्रीमियम मेंबर्स जिनको मैं कोर्स करवाता हूँ, जिनको मैं ऑनलाइन सिखाता हूँ, उनको मैंने वैल्यू बैंक के लिए बोला था कि इसमें बहुत ही ज़बरदस्त फंडामेंटल है और ये बहुत ही चीपेस्ट प्राइस पे हमें मिल रहा है, तो शायद हमें इसको स्टडी करना चाहिए। इस लेवल के आसपास मैंने उनको यहाँ पे जो है स्टडी के लिए बोला था और आज आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी रन अप ये कर चुका है। अभी तो ये स्टार्टिंग है दोस्तों, बट इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे हम पोजीशन बनाएंगे, बिल्कुल नहीं। हाँ, जिसने ऑलरेडी पोजीशन बना रखी है वो इसको ट्रेल करके चल सकता, बट कहना चाहूँगा अगर नई पोजीशन बनानी है ना तो दोस्तों थोड़ा सा रिट्रेसमेंट होने दो, थोड़ा सा इसको एवरेज करने दो। जब ये नीचे आएगा, नीचे के लेवल से वापस बाउंस बैक करेगा, तब हमें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, उसको आप जो है राइड कर सकते हो। Last but not the least दोस्तों, जिंदल फोटो, ये स्टॉक मैंने पहले भी स्टडी कराया हुआ है, इसमें अच्छा खासा हमने प्रॉफिट बनाया था, लेकिन अभी दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छा चार्ट पैटर्न यहाँ पे बना हुआ है। मैं थोड़ा सा इसको अंज्यूम कर देता हूँ, तब आप देखिए, ये देखिए दोस्तों बहुत ही अच्छा चार्ट पैटर्न बना हुआ है। ये एक राउंडिंग बॉटम यहाँ पे बना हुआ है दोस्तों, ठीक है। अब हो सकता है आगे चल के एक ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे हमें दिखाई पड़े, और जितना ये स्पेस है दोस्तों इतना ही स्पेस हमें ऊपर की तरफ में एक टारगेट दिखाई पड़ सकता है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आज ही इसमें टारगेट आ जाएंगे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। बट हाँ, आने वाले कुछ दिनों में इसका अच्छा मोमेंटम हमें दिखाई पड़ सकता है, तो इसमें भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। एंड दोस्तों आपसे मैं पूछना चाहूँगा कि वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट्स जरूर करें ताकि मुझे कुछ मोटिवेशन मिले। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।